आप यहाँ क्या कर रहे हो?
<laughs> भाग्यवान कुछ भी नहीं, बहू की तबीयत ठीक नहीं है ना, इसलिए मैं देख रेख के लिए बैठा हूँ।
देख रेख करने के लिए बहुत लोग हैं घर में, मैं हूँ, प्रिंस है, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? चलिए निकलिए यहाँ से। इस उम्र में ये हरकतें करते हुए शर्म नहीं आती आपको?
अरे कल्पना, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? ये हमारी बहू नहीं बेटी है, इसलिए मैं इसका ख्याल रख रहा हूँ।
अच्छा बेटी है, मैं सब समझती हूँ। किचन में जाती है तो किचन में जाते हो, बेडरूम में आती है तो बेडरूम में आते हो, कहीं भी जाती है इसके पीछे पीछे घूमते रहते हो। ये सब हरकतें ना बंद कर दो तुम करना, समझे ना? इसका ध्यान रखने के लिए बहुत लोग हैं घर में।
अरे कल्पना, तुम तो ऐसे शक कर रही हो जैसे कि मैं इसके साथ कुछ कर रहा हूं।
तुम्हारा तो पता नहीं, लेकिन अगर तुम तुरंत के तुरंत यहां से नहीं उठे ना तो मैं तुम्हारे साथ जरूर कुछ कर दूंगी।
ऐसे डांटती रहती है हमेशा, मैं कुछ करता भी नहीं।
क्या हो गया है आपको? मैं आपकी बीवी हूं, मेरे साथ तो कभी दो घड़ी भी बैठ के प्यार से बात करी नहीं, और ये क्या आलतू फालतू की हरकतें करते फिरते आपको शर्म आनी चाहिए इस उम्र में।
क्या हुआ माँ, पापा को क्यों डांट रही हो?
अरे कुछ नहीं बेटा, देखो ना इनकी तबीयत खराब है, मैं इनको बोलती हूँ एक जगह आराम से बैठिए, कभी उसके पीछे कभी उसके पीछे घूमते फिरते हैं। इनको समझाओ ना कि इनकी तबीयत खराब है, आराम करें, एक जगह बैठे।
पापा आपकी तबीयत खराब है ना, जाके रेस्ट करो ना, यहाँ क्या कर रहे हो आप?
बेटा बहू की तबीयत खराब थी ना, इसलिए मैं यहाँ था।
अरे तो क्या हो गया, मम्मी है ख्याल रखने के लिए, मैं हूँ, छोटा है,
वही तो बोला, सुनते ही नहीं है।
ख्याल रखिए।
ठीक है।
पापा भी ना ज्यादा फिक्र करते हैं कुछ मेरी बीवी की।
तेरी बीवी की फिक्र नहीं है इनको, तो तेरी बीवी के साथ गंदी गंदी हरकतें करनी है बस, अपने चाल से बाज नहीं आएंगे ये। लेकिन मेरे जीते जी ये तो होने नहीं दूंगी मैं।
माँ कुछ बोल रही हो क्या आप?
अरे नहीं नहीं बेटा, मैं कह रही थी ना कि बहू की तबीयत सचमुच बहुत खराब है। ऐसा क्यों नहीं करता तू, इसके पास ही क्यों नहीं बैठ के काम करता है बेटा?
हाँ मुझे ऑफिस में तो जाना पड़ता है।
अरे बीवी से ज्यादा जरूरी है काम करना, एक दिन छुट्टी ले लेगा तो कोई आफत नहीं आ जाएगी, यहीं बैठ के काम कर ले।
चलो ठीक है, आप बोलती हो तो रुक जाता हूँ आज।
<laughs> मेरा अच्छा बच्चा। ये क्या कर रहे हैं आप?
ओ कल्पना जी, मैं बहू के लिए चाय लाया था।
अच्छा चाय लाए थे, तो ये नौकर किस लिए है?
नहीं कल्पना, जब तूने मुझे चाय दी थी ना, तो मैंने सोचा बहू की तबीयत ठीक नहीं है तो मैं पहले इसके लिए चाय ले आया।
बहू के लिए मैं चाय बना दूंगी, जब आपको मना किया कि इधर मत आइए तो मत आया कीजिए ना। आपको इतनी फिक्र करने की जरूरत नहीं है बहू की, हम कर लेंगे मिलके। अब मुझे भी ये अच्छा नहीं लगेगा ना बच्चों के सामने तुमसे इस तरह से लड़ूं, वो भी क्या सोचेंगे कि मम्मी पापा किस बात को लेके ऐसे लड़ रहे हैं। बेटा बहू सोया हुआ है तो उनको आराम करने दो ना, चलो निकलो यहां से।
घर का काम का सारा छोड़ दे, वो मैं संभाल लूंगी। तुम सिर्फ इस बुढ़े का ध्यान रखना कि ये कहीं बहू के आगे पीछे ना फटक पाए, समझे?
जी।
जैसा कह रही हूं वैसा ही करना, समझ गए ना?
जी मालकिन।
क्या करना है?
जी जरूर।
हाँ तो काम पे लग जा और बाकी काम मैं देख लूंगी।
ठीक है। ठीक।
जाओ।
ठीक।
प्रिंस, प्रिंस तुम ऑफिस नहीं गए?
अरे हाँ नहीं गया। तुम्हारी तुम्हारी तबीयत कैसी है?
अरे बुखार ही तो है मुझे सिर्फ, क्या हो गया?
अरे आप बोल दे।
माँ, माँ आप यहाँ और प्रिंस ऑफिस क्यों नहीं गए हैं?
अरे तो क्या हुआ, प्रिंस एक दिन ऑफिस नहीं जाएगा तो कोई उसकी पगार नहीं कट जाएगी, और उसे तेरा ख्याल रखने के लिए रहना चाहिए।
माँ मेरी तबीयत इतनी भी खराब नहीं है, आप लोग सब हैं तो घर में, और मुझे तो सिर्फ बुखार ही हुआ है, अभी थोड़ी देर रेस्ट करूंगी ठीक हो जाऊंगी।
अंकिता तू चुप कर, और प्रिंस तू बहू का ख्याल रखेगा, कोई ऑफिस ऑफिस नहीं जाएगा, समझा? मैं जा रही हूं काम करने। तेरे कमरे में अगर पापा आए तो मुझे आवाज देना, बता देना।
पर क्यों माँ, क्या हुआ?
जितना कहती हूं उतना ही समझो।
ठीक है। मुझे ना बहुत अजीब लग रहा है इस घर में। अभी मैं सो रही थी ना तब भी मुझे ऐसा लगा कि जैसे बार बार मुझे कोई टच कर रहा है।
अरे तुम्हारी तबीयत खराब है ना अंकिता, इसलिए लग रहा होगा, और कुछ नहीं है। ऐसे तुम्हें कौन टच करेगा, पागल हो क्या?
तुम ऑफिस चले गए हो ना, मेरी तबीयत तो ठीक है अब, तुम क्यों ऐसे मेरी वजह से यहाँ रुके हो?
यार काम तो इम्पोर्टेंट है ऑफिस में, मम्मी ने कहा इसलिए मैं रुक गया। सच में तुम्हारी अगर तबीयत ठीक है तो मैं जाऊं क्या?
हाँ बाबा, और वैसे भी घर में मम्मी पापा और वो नौकर सब लोग तो है मेरा ख्याल रखने के लिए, तुम काम कर लो।
चलो ठीक है, अभी टाइम है, वैसे भी निकलता हूँ मैं फिर।
हम्म।
Bye bye.
पापा क्या चल रहा है सब? काफी दिनों से देख रहा हूँ भाभी के ऊपर सही निगाह नहीं है आपकी।
अरे बात सुन बेटा, तेरी भाभी की तबीयत ठीक नहीं है ना, इसलिए मैं देख रहा था।
अच्छा, ऐसे देखने से तबीयत ठीक हो जाती है क्या?
चुप, अपने पापा से जबान लड़ा रहा है तू।
पापा मैं आपको ना काफी दिनों से देख रहा हूँ और भाभी को ना बहुत गंदी गंदी नजरों से देखते हो और उन्हें इधर उधर हाथ भी लगाते हो। ये सब चीजें अच्छी बात नहीं है करना।
बेटा मेरी बहू है, मेरी बेटी जैसी है, तू मुझ पर ऐसे इल्जाम लगा रहा है?
पापा मैं इल्जाम नहीं लगा रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि ये सब चीजें ठीक नहीं है। सोचो अगर ये बात भाई को पता चलेगी तो उनके ऊपर क्या बीतेगी। इस एज में आके आप ये सब चीज कर रहे हो, आपको शर्म नहीं आती क्या?
चुप, चल बकवास मत कर, अगर कुछ भी तूने ऐसी बकवास की तो तुझे धक्के मार के घर से निकलवा दूं।
मैं क्यों घर से जाऊंगा? गलत काम आप करो और बोलो मेरे को
अपने पापा पे तू झूठे इल्जाम लगा रहा है तो तेरे को घर में रखूंगा क्या?
झूठे।
तेरे को तो घर से बाहर निकालूंगा।
देखो पापा, आप हर बार ना मेरे को ये घर से बाहर निकालने की धमकी मत दिया करो, और हर बार आप गलत काम करते हो और मेरे को चुप करा देते हो। मैं यही सब सुन के ना बस चुप हो जाता हूँ, और मेरे को एक मिनट नहीं लगेगा ये सब बात भैया को बताने में।
ओ, ओ, ओ मेरा प्यारा बच्चा, मेरा पुनीत बेटा है, तू तो बड़ा प्यारा बेटा है। अरे मैं तो ऐसे मजाक कर रहा था। अरे तेरा पापा तेरे को घर से बाहर कभी नहीं निकालूंगा। <laughs> ठीक है बेटा।
हम्म, दिख रहा है आपकी आंखों में डर। भाभी आप एक काम करो, मेरे साथ अंदर चलो, यहाँ आपके लिए ठीक नहीं है बैठना। मतलब कि आपकी तबीयत ठीक नहीं है ना, ठंड वगैरह लग जाएगी, आप अंदर चलिए।
क्या हो गया पुनीत, तुम पापा जी को ऐसे डांट क्यों रहे थे?
साले बुड्ढे ने ना दिमाग खराब कर रखा है, जब देखो यार तुम्हें घूरता रहता है, मुझे अच्छा थोड़ी लगता है मेरी माल को कोई दूसरा घूरे।
अरे पुनीत छोड़ो ना इस सबको, मैं तो इन पे ध्यान भी नहीं देती हूँ। और जब से मुझे तुम मिले हो ना तब से मुझे इन पे ध्यान देना भी नहीं है। तुम्हें तो पता ही है ना, मैं इन लोगों को सिर्फ इग्नोर मारती हूँ, मुझे रहना ही नहीं है यार इनके साथ।
हाँ यार मेरे को ना बहुत गुस्सा आता है। तुमने पापा जी को देखा आज, जब भी तुम किचन में जाती हो तुम्हारे पीछे पीछे आ जाते हैं, और यहाँ तक कि तुम रूम में सो रही थी वहाँ भी तुम्हारे पीछे आ गए। यार वो तुम्हें ऐसे उल्टी सीधी नजरों से देखते हैं ना, या फिर छूते हैं, मेरे से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। अगर वो मेरे पापा ना होते ना तो मैं उनको जान से मार देता।
ये चीज़ तो मैंने भी नोटिस की है यार, कितनी बार वो हमेशा मुझे ऐसे घूरते रहते हैं, टच करने की कोशिश करते हैं। इनफैक्ट आज आज जब मैं सो रही थी तब भी मुझे ऐसा फील हुआ कि वो शायद मुझे टच कर रहे थे। मैंने ये बात ना उस प्रिंस को बताई और वो कहते हैं नहीं यहाँ कौन आएगा, यहाँ पे किसी ने टच नहीं किया, तुम्हें बुखार है ना तब तुम्हें लग रहा होगा। अरे यार वो तो मानने को तैयार नहीं होता, पता नहीं कैसा पति मिला है मुझे।
यार भैया थोड़े से पागल है क्या? वो तुम्हारी बातों को इग्नोर कैसे कर सकते हैं? मेरे को तो ये समझ में नहीं आ रहा कि जब तुम उन्हें बोल रही हो कि मेरे को कोई टच कर रहा था, वो इस चीज को समझ क्यों नहीं रहे?
सच में यार वो मेरी बातों पे तो यकीन ही नहीं करता। मुझे लगता है ना किसी दिन अगर पापा जी ने कुछ गलत भी किया ना मेरे साथ और मैंने प्रिंस को बताया तो वो मानने से रहे।
<laughs> ऐसे कैसे कुछ करेगी? मेरे होते हुए ना तुम्हें कोई कुछ नहीं कर सकता। तुम टेंशन मत लो, तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा मैं।
देख
अगर मैं तुम्हारा ख्याल नहीं रखूंगा तो कौन रखेगा?
तब भी मुझे तुमसे प्यार है क्योंकि तुम मेरा इतना ख्याल रखते हो। अभी देखो ना प्रिंस को तो उस बात से कुछ फर्क नहीं पड़ता, पर तुम्हें देखो तुम्हें कितना पड़ा है और तुम्हें बुरा भी लगता है। I love you यार।
I love you too.
पुनीत,
माँ आप यहाँ?
यही तो मैं तुमसे पूछना चाहती हूँ, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
मैं, मैं वो भाभी की तबीयत खराब थी ना, तो भाभी ने मेरे को बुलाया था कि कुछ दवाइयाँ लानी है मार्केट से, तो बस वही पूछने आया था।
अच्छा, सब लोगों को भाभी की बड़ी फिक्र है। भाभी की तबीयत देखने के लिए हम लोग हैं यहाँ पे, मैं मरी नहीं हूं अभी, समझे? चलो निकलो यहाँ से, मुझे अंकिता से कुछ बात करनी है।
अरे माँ जो भी बात करनी है मेरे आगे कर ली लेना।
तुमसे पूछ के करूंगी, मुझे अकेले में उससे कुछ बातें करनी है। मैंने कहा ना निकलो यहां से।
ठीक है।
अंकिता, ससुर आता है तुम्हारा ख्याल रखने के लिए, इधर उधर टच करता है। देवर आता है तुम्हारा ध्यान रखने के लिए, वो अजीब अजीब बातें करता है। तुम समझती नहीं हो या जानबूझ के अनजान बनी रहती हो?
माँ आप ये क्या बोल रही हैं? देवर जी तो मेरे भाई जैसे हैं, और वो तो इसीलिए मेरे पास बैठे थे क्योंकि मेरी तबीयत खराब है। और जहां तक बात रही पापा जी की, मुझे समझ नहीं आ रहा आप क्या कह रहे हैं।
तुम्हारे समझ में सब कुछ आ रहा है अंकिता, ज्यादा भोली बनने की कोशिश मत करो, समझी ना? और ये सब हरकतें ना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तुम इतनी बच्ची नहीं हो कि अपना ध्यान नहीं रख सकती हो। मुझे सब दिख रहा है। और अगर तुमने अपना ध्यान नहीं रखा ना, और ऐसा वैसा कुछ मैं देख लिया आगे से, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
हाँ इसमें मेरी क्या गलती है अगर पापा जी ऐसा सोचते हैं तो? अरे आप खुद सोचिए ना, जहां तक बात रही देवर जी की, वो उन्हें मैं अपना भाई मानती हूँ, और पापा जी ये सब कर रहे हैं तो इसमें मेरी क्या गलती है?
अच्छा भाई, मुझे मत सिखा, मैं भी जानती हूँ, मेरे भी भाई हैं। भाई से ऐसी बातें नहीं की जाती है, समझी? नहीं कह रहे।
देखिए माँ, अगर ये सब है ना तो आप पापा जी को समझाइए। वो इस उम्र में ये सब करे उनको शोभा देता है क्या? मुझे क्यों डांट रही है आप? मेरी तो इसमें कोई गलती नहीं है। और मुझे ना हमेशा इस घर में थोड़ा अजीब लगता था, मैंने प्रिंस को भी बताया, पर मैंने उन्हें कभी ये नहीं बताया कि पापा जी मुझ पे गंदी नजरें रखते हैं ताकि उनकी इज्जत ना खराब हो। अब पापा जी को भी तो समझना चाहिए ना, मैं कब तक चुप रहूंगी?
मैंने भी सुना कि तुम पुनीत से क्या बातें कर रही थी। भाई से कोई ऐसी बातें नहीं करता है, समझी? मैं तो बहुत कोशिश की कि तू खुद समझ जाएगी और अपने आप ही सुधर जाएगी, लेकिन खैर तू अपने पैर पे खुद ही कुल्हाड़ी मारना चाहती है, तो मैं तुम्हें कब तक बचा सकती हूँ। लेकिन हाँ, अगर बात मेरे बेटे की जिंदगी की आएगी ना, तो मैं छोड़ूंगी नहीं तुम्हें, समझ में आया? जो भी करना है कर, पर मेरे बेटे की जिंदगी बर्बाद मत कर तुम।
माँ आप ये सब क्या बोल रहे हैं, मेरे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। जब मेरी गलती नहीं है तो आप मुझे सुनाई क्यों जा रही है? और रही बात वो मेरे देवर की, पुनीत की, आपने सारी बातें सुन ली है ना, तो जाइए आप उसी से पूछिए, मुझसे क्यों पूछ रही हैं?
हाँ हाँ, अभी बुलाती हूँ। पुनीत, पुनीत,
हाँ माँ।
पुनीत, शाम को तैयार रहना, जिस लड़की से तेरे रिश्ते की बात चला रही थी ना, उनके यहाँ जाना है देखने के लिए।
मम्मी इतनी जल्दी भी क्या है शादी के लिए, थोड़े टाइम रुक के करता हूँ ना, अभी तो मैं सेटल भी नहीं हुआ हूँ अच्छे से।
सेटल नहीं हुए हो या भाभी से काम चलाओगे?
मम्मी ये आप कैसी बात कर रहे हो?
तुम्हारे समझ में सब कुछ आ रहा है पुनीत। मुझे ना बेवकूफ बनाने की कोशिश मत करो, समझा ना? चुपचाप से तैयार हो जाना, शाम को चलेंगे तुम्हारे रिश्ते की बात करने के लिए।
मम्मी आप समझने की कोशिश की ना, थोड़े टाइम रुक जाते हैं, उसके बाद कर लूंगा ना शादी।
कोई बात नहीं मुझे सुननी है तुम्हारी। मैंने तुम्हारी सारी हरकतें देख ली है। ये अच्छा नहीं कर रहे हो पुनीत। अरे वो तो दूसरे घर से आई है, तुम तो अपना खून हो। तुझे तो सोचना चाहिए अपने भाई के बारे में। ये कैसी हरकतें कर रहे हो तुम दोनों? मुझे समझ में नहीं आता मैं किस किस को समझाऊं। तुम्हारे उस ठरकी बाप को समझाऊं या तुझे समझाऊं? मैं मैं प्रिंस से अपनी बहू की तलाक की बात करूं या अपनी तलाक की बात करूं? मेरा तो दिमाग खराब हो गया है इस घर में। क्या सब चल रहा है इस घर में?
माँ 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 आप बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे हो, थोड़ा रिलैक्स रहो, आप इतनी टेंशन मत लो। जैसा चल रहा है चलने दीजिए ना, सब खुश तो है, मैं खुश हूँ, पापा खुश है, भाभी भी खुश है, तो आप इतनी टेंशन क्यों ले रहे हो? जैसा चल रहा है चलने दीजिए घर में।
चुप कर, टेंशन ना लो, और जैसा चल रहा वैसा चलने दो, सब खुश हैं। अरे इसको तुम खुशी कहते हो? धिक्कार है ऐसी खुशी को। तुम लोगों को बहुत खुशी मिल रही है तो तुम लोग रहो इस घर में। मेरा दम घुटता है इस घर में। मैं इसी वक्त ये घर छोड़ के जा रही हूँ। और प्रिंस आएगा ना तो उसको जवाब दे देना कि मैं क्यों घर छोड़ के गई हूँ। समझ गए तुम लोग? मैं इसी वक्त ये घर छोड़ के जा रही हूँ। तुम लोग संभालो अपनी खुशी और अपनी शांति।
माँ ये फालतू का ड्रामा मत करो आप, बहुत देर से देख रही हूँ मैं आपको, कब से बस बोली ही जा रही है। अरे क्या गलती है हमारी? प्रिंस ना अभी बहुत खुशी खुशी ऑफिस गए, मैं नहीं चाहती आप उनकी सारी खुशी बर्बाद कर दो। घर में शांति बनाए रखिए ना। आपको क्या प्रॉब्लम है? जब मुझे प्रॉब्लम नहीं है, पुनीत को प्रॉब्लम नहीं है, तो आपको क्या है? अरे बिना फालतू का कलेश मचाया अपने घर पे, शांति से रह लीजिए ना। अरे आपसे खुद से तो अपना पति संभलता नहीं है, आप मुझे बोल रही है। मैं इतने टाइम से शांत हूं, उनको कुछ नहीं कह रही, इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे सब पता नहीं चलता। मैं शांत इसलिए थी ताकि पुनीत की सच्चाई ना बाहर आए, पुनीत के बारे में ना पता चल जाए। पर आप लोग ना उस चीज का फायदा उठाए जा रहे हैं, चाहे आप हो या आपका वो पति। आप यहाँ सुनाने में लग गए हैं और वो तो पता नहीं क्या ही सोचते हैं, उन्हें तो थोड़ा सा भी लिहाज नहीं है अपनी उम्र का भी।
देखिए माँ, अब ना बहुत हो गया। और हाँ, अगर आपने ये बात बाहर फैलाई ना या किसी को भी बताई तो मैं सबको बता दूंगी कि आपके पति मेरे साथ क्या करते हैं। अरे आप क्या समझोगे, मुझे पुनीत से प्यार है, उस प्रिंस से नहीं। उस प्रिंस से तो आप लोगों ने मेरी जबरदस्ती शादी करवाई है। अरे आपसे तो मुझे कोई उम्मीद भी नहीं है इस प्यार को समझने की। आपकी खुद भी तो अरेंज मैरिज हुई थी। और वैसे भी मैं तो ये तक चाहती हूँ कि मेरा होने वाला बच्चा भी ना पुनीत का हो, प्रिंस का नहीं।
देख बेटा, मैं तेरे सामने हाथ जोड़ के प्रार्थना करती हूँ, मेरे बेटे का घर बर्बाद मत कर। मेरा एक ही बेटा है, ये तो मेरे लिए मर चुका है। बस प्रिंस जब आए ना तो उसे बता देना कि मैं घर छोड़ के क्यों गई यहाँ से।
अच्छा, इतना ज्यादा शौक है ना तुझे घर से निकलने का, तो जा, निकल जा, कोई नहीं रोक रहा तुझे। मैं खुद प्रिंस को समझा लूंगी कुछ ना कुछ, पर तू जा, हम देख लेंगे।
ठीक है, जैसी मर्जी वैसे करो तुम दोनों। मेरा क्या है, मैं तो कहीं भी रह लूंगी। मैं तो तुम लोगों का घर बचाना चाह रही थी कि किसी तरह सबका घर बच जाए, सब लोग सुख शांति से रहें इस घर में। लेकिन लगता है तुम लोग के समझ में नहीं आती बात। जब समझ में आएगी ना तब बहुत देर हो जाएगी। मैं जा रही हूँ,
भाग्यवान। अरे कल्पना, तुम कहां जा रही हो?
मैं जा रही हूँ आप लोगों की जिंदगी से दूर। उसके बाद जो मर्जी वो करते रहना आप लोग। जितना भी बहू के आगे पीछे मंडराना हो, जितना जिसको जो करना हो वो करते रहना। मैं ही सबके आंखों का रोड़ा हूं ना। मैं ये घर छोड़ के जा रही हूँ।
कल्पना, तुम कैसी बातें कर रही हो? कहां जा रही हो, क्यों जा रही हो?
हाँ अच्छा तो है, आप लोग सब अपनी मर्जी की करना। मुझे जाना तो मेरा दम घुटता है इस घर में।
नहीं, ऐसा मत कहो।
अच्छा छोड़िए मेरा हाथ।
माँ आप क्या जा रही हो और ये सब लोग ऐसे क्यों खड़े हैं, क्या हुआ?
कुछ नहीं बेटा, मैं थोड़ा
माँ आपकी आंखों में आंसू?
नहीं, कुछ नहीं बेटा, मैं वैसे ही जा रही थी अपनी सहेली के पास।
पक्का कोई बात तो नहीं है ना? पापा कुछ हुआ है क्या? अंकिता कुछ हुआ है क्या?
कुछ नहीं हुआ तो कुछ नहीं है।
माँ रो क्यों रही है?
ये तो तुम माँ से ही पूछो, मैं तो कब से पूछ रही हूँ। माँ क्या, क्या हुआ है? प्रिंस कहाँ जा रहे हो? अंदर क्यों? प्रिंस इस बैग में क्या है?
इस बैग में दिखाता हूं।
इतने सारे पैसे? पर तुम ये पैसे क्यों लाए हो?
अंकिता, ये सारे पैसे लेके मैं जा रहा हूं घर छोड़ के माँ के साथ। पता है पैसे क्यों जमा किए थे? क्योंकि तुम्हें गाड़ियों का बहुत शौक था ना, सोचा था लग्जरी सी गाड़ी ना तुम्हारे बर्थडे पे गिफ्ट दूंगा, क्योंकि आज से पंद्रह दिन बाद तुम्हारा बर्थडे आने वाला है। लेकिन शायद ना तुम ये सब डिजर्व नहीं करती।
क्या तुम क्या बोल रहे हो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा।
अंकिता, शायद समझाने के लिए ना मेरे पास टाइम नहीं है, और तुम लोग अच्छे से जानते हो कि मैं घर छोड़ के क्यों जा रहा हूं, और माँ मेरे साथ जाएंगी। और पापा, आपसे तो इतनी गंदी उम्मीद नहीं थी मुझे कि आप ये सब करोगे, माँ को धोखा दोगे, वो भी इस उम्र में। शर्म नहीं आती आपको?
बेटा मुझसे गलती हो गई, मैं तुम्हारी मां के साथ खुश हूं बेटा।
पापा, अगर आप मेरी माँ के साथ खुश होते ना तो ये सब हरकतें नहीं करते। और यहाँ पे बोलूं भी तो किसको, सब मिले जुले हैं। और पुनीत, तू तो सगा भाई है मेरा, तुझे तो शर्म आनी चाहिए ये सब करते हुए। बाप भी ऐसा, बेटा भी ऐसा। छी। माँ, चलते हैं इस घर से।
समझने की कोशिश कर।
अंकिता, क्या समझूंगा मैं, सारी बात जानता हूं क्या चल रहा है यहाँ पे। और हाँ, अब ये सोच रहे होंगे कि मुझे ये सब बताया किसने। मनोज,
जी मालिक।
मनोज ने कुछ दिन पहले मुझे बताया था, लेकिन मुझे यकीन नहीं हुआ। मैंने सोचा आप लोग मेरा अपना खून हो, मैं मनोज पे यकीन क्यों करूं, क्योंकि वो तो एक नौकर है मामूली सा, हो सकता है घर तुड़वाने के लिए बात बोल रहा हो। लेकिन फिर मुझे लगा कि नहीं यार, ऐसा नहीं हो सकता। फिर मैंने उसको बोला कि मुझे प्रूफ चाहिए। और आप लोग जब आज बकवास कर रहे थे ना, सारी कॉल चालू थी, सब कुछ सुन रहा था मैं। चलो सही है, हम अपना टाइम क्यों वेस्ट करें, माँ चलते हैं यहाँ से। और मैं आपको यहाँ भी रखूंगा ना, क्योंकि आपकी आंखों में ना मैं आंसू नहीं देख सकता। चलो ठीक है अंकिता, बाय। और हाँ, मुबारक हो, इससे शादी कर सकते हो तुम, क्योंकि मुझसे तो तुम्हें तलाक मिल रहा है।